कि अगर पढ़ लेगी लड़की और वो जब साधी होगा लड़का लड़की में तो जो पुरूस है वो तो रोज रात में जिसे सदिया होता उसके साथ करता है न तो उसी में और पैदा हो जाता है और लड़की पढ़ लेती है तो हमको मालूमता कि वो करेगा ठीक है लेकिन अंतिम में भीतर मत खुशाओ उसको बाहर कर दो अकरता तो है तो उसी में अब समझ लीजिए संच्याग घट रही है नितिश कुमार पर उम्र का असर हो गया है और उम्र के असर की वज़े से और समाजी के राजनितिक तोर पर घिर गये हैं बोल कुछ और जाते हैं अब कल उन्होंने जो फटिलिटी पर जो बात कही है स्वतंत्र भारत के इतिहास में कोई सिटिंग मुख्य मंत्री इस तरह का भासा और इस तरह के उदारन का प्रियोग बिरहान सभा के पटल पर करे ये आज तक कोई इसका उदारन नहीं है ये दिख अब उनके राजनीत का अंतिम दोर चल रहा है दो चान पांच-छे महिना जितना दिन खीच कर चल ले इसके आगे अब चलने वाले नहीं है पूरे बिहार की जंता रोज देख रही है सिर्फ एक बयान का मतलब नहीं है उनकी अस्वमेदन सीलता उनकी राजनीतिक हरा किरी क कभी उलटके दाएं कभी उलटके बाएं आप उनका वक्तव उनका भासन देखिये जब राष्टपती आये थी महा महीम के सामने खड़े होकर पोडियम से जब भासन दे रहे हैं तो कभी कुर्ता उठा रहे हैं कभी बाल खजुला रहे हैं कभी बाल बना रहे हैं मतलब उन प्रजाब शराच लोगों की मृत्यू हो गई तो राज्य की मुक्या कि होने के नाते सोक संबेदना ब्यक्त करने के वजाए पोकेट में हाथ डालकर हुस रहे हैं को रहे हैं कि जो पीएगा वो मरेगा अपने आपको बड़ा काविल समझ रहे हैं जबकि जनता नीचे हुस र पताया और पतला और पतला तो कोई बुनकर ने आकर ऐसा काजिया कि बिना कपड़ा पहनाए ही उनको हाथी पर बैठा दिया राजा घूम रहे हैं वाह वाह कितना बढ़िया कितना बढ़िया राजा नंगा घूम रहा है उसको पता ही नहीं चल रहा है कि मैं नंगा हूं त पर उनकी नासंजी पर उनके कुशासन पर और उनको दिखेगा जब कोई आदमी खड़ा होके कह देगा कि सरह आपके सरीर पर तो बस्तरी नहीं है और वो जनता को दिखाने का आउसर आएगा चुनाओ में चुनाओ में जब उनका दल हरेगा तो दिखेगा उनको आईने के तरह कि उनके सरीर पर कुछ बचा ही नहीं है उनके दल का कुछ बचा ही नहीं है जनता में कुछ बात को उनके लिए बची नहीं है